नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल यादव अपने YouTube channel doctor spects पे आप लोगों का एक बार फिर स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आप लोग मुझे बहुत प्यार दे रहे हैं, जो मेरे लिए बहुत सम्मान की बात है। बहुत सारे क्वेश्चंस मुझसे पूछे जाते हैं मेरे यूट्यूब चैनल के ज़रिए, जिनका मैं आंसर देने में मुझे बहुत ही खुशी होती है। तो कई लोगों का blue cut लेंसेज को लेके बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो मेरे दोस्तों ने मुझसे पूछे हैं। मैं उनके बारे में अब आपको कुछ क्लियरिटी देना चाहता हूँ। blue cut लेंसेज से जो हमें बेनिफिट मिलता है वो ये होता है कि जो बहुत हायर वेवलेंथ की लाइट्स होती हैं, जो हमारी आइज़ के लिए हानिकारक हो सकती हैं, उनसे वो हमारी आइज़ को प्रोटेक्ट करता है। अब बहुत सारे दोस्त इसीलिए कंफ्यूज होते हैं कि मेरे लेंस पर ये जो ग्रीन कलर का लाइट का रिफ्लेक्शन है वो दिख रहा है, या मेरे लेंस पे ये मर्जेंटा कलर या ब्लू कलर का लाइट का रिफ्लेक्शन दिख रहा है, तो अगर blue cut का कलर का लाइट का रिफ्लेक्शन है तो वो blue cut लेंस है। ऐसा नहीं है। देखिए, मेरे पास यहाँ पर ये तीन लेंसेज हैं। अगर आप गौर से देखेंगे, इसमें से आप देखेंगे ग्रीन कलर की कोटिंग, जो ग्रीन लाइट दिख रही है, इसमें आप देखेंगे ये हल्का सा येलोइश प्लस ग्रीनिश दोनों का मिक्सचर है। और अगर यहाँ आप देखेंगे तो ये प्योर ब्लू कलर। तो these are the types of anti reflection coating. जो ब्लू कलर की कोटिंग्स दिख रही है, यहाँ पर आपको ग्रीनिश दिख रही है और यहाँ हल्का सा ग्रीनिश येलोइश है, और इसमें येलो भी आता है, मर्जेंटा कलर भी आता है, बट मैं आपको अभी जो सैंपल में है वो ये दिखा रहा हूँ। तो अगर ये आपका ब्लू कोटिंग दिख रहा है, इट डजेंट मीन कि ये आपका blue cut लेंसेज है। ये आपका ग्रीन है तो इट डजेंट मीन कि ये आपका blue cut लेंस नहीं है। तो बहुत सारे मेरे दोस्तों ने मुझसे ये पूछा कि हम blue cut लेंसेज को या ब्लू फिल्टर लेंसेज को अपने घर पे चेक कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपको इसके लिए एक वाइट शीट लेनी है, नॉर्मल ए फोर शीट है, वो मैंने ले लिया है हाफ करके। आप कोई भी वाइट नीचे बैकग्राउंड ले सकते हैं। आप अपना पुराना लेंस जो आप पहले यूज़ कर रहे हैं, जो blue cut नहीं है, उसको रखिएगा। फिर आप जो नया लेंस लाए हैं उसको रखिएगा। मैं आपको यहाँ एक डेमो दे रहा हूँ। इसमें से मेरे पास दो blue cut हैं, एक नॉर्मल लेंस है। तो अगर आप इन तीनों लेंसेज पे गौर करेंगे तो आप पाएंगे कि एक लेंस बिल्कुल ट्रांसपेरेंट लगेगा आपको, क्रिस्टल वाइट लगेगा, यानी कि जो नीचे का पेपर है, जो बैकग्राउंड है, वो बिल्कुल वाइट दिखेगा। इसमें हल्का सा डल लगेगा और इसमें भी आपको हल्का सा डल लगेगा। ये ऐसा नहीं है कि ये अगर हल्का सा ब्लूइश या ग्रेज दिख रहा है तो इसका मतलब ये blue cut है, ऐसा कुछ नहीं है। बट आपको कुछ ऐसा भी दिख सकता है blue cut. अगर आप गौर से देखेंगे तो ये आपको हल्का सा ऑफ वाइट या हल्का सा ग्रे शेड लगेगा इसमें। और इसमें आप अगर देखेंगे तो जो पेपर है एक्चुअली में जिस कलर का है वो कलर आपको दिख रहा है। ये कलर आप मैच कर सकते हो। और अगर यहाँ देखेंगे तो कलर में डिफरेंस है, अगर आप यहाँ देख पा रहे होंगे तो कलर में डिफरेंस है। ये एक बहुत ही नॉर्मल सा मेथड है, आप अपने घर पे blue cut लेंसेज को चेक कर सकते हो, because blue cut lenses में एक लेयर होती है, एक फिल्म होती है जो आपको ब्लू लाइट से प्रोटेक्ट करती है। उसकी वजह से लेंस 100% ट्रांसपेरेंट नहीं होता है। जैसे आप ये देख रहे हैं, ये ट्रांसपेरेंट लेंस है, बट blue cut जो लेंसेज है, ब्लू फिल्टर लेंसेज, वो 100% ट्रांसपेरेंट नहीं होंगे, एक हल्का सा टिंट लगता है। इवेंचुअली जब आप उन्हें लगाकर देखते हैं तो भी आपको महसूस होगा कि जब आप नॉर्मल लेंस से देखते हैं जो blue cut या ब्लू फिल्टर नहीं है तो आपको चीज़ें थोड़ी ज़्यादा नॉर्मल जो ट्रांसपेरेंसी है, उनकी नॉर्मल जो कलर है वो दिखता है। बट जब आप blue cut लेंसेज लगाएंगे या ब्लू फिल्टर लेंसेज पहनेंगे तो आपको लगेगा चीज़ें हल्की सी ऑफ वाइट या हल्की सी डल दिखाई देती हैं। वो एक इस लेंस का एक फीचर है, उसमें आप कुछ नहीं कर सकते, that is natural. अभी मार्केट में कुछ ऐसे भी लेंसेज हैं जिनसे ये पता लगता है, जिसमें आपको ये ब्लू ग्रे शेड या हल्का सा ये ऑफ वाइट शेड नहीं दिखेगा, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होंगे और उसमें भी blue cut आपको अवेलेबल है, बट वो थोड़ा सा कॉस्टली है। तो ये एक नॉर्मल सा मैंने आपको बताया। अपनी पुरानी वीडियो में भी मैं आपको बता चुका हूँ कि इनको टेस्ट करने का बेस्ट मेथड है कि आप opticians जहाँ से भी या ऑप्टिकल शॉप जहाँ से भी आपने ये लेंसेज लिए हैं वहाँ पर जाके टेस्ट कराएं। नॉर्मल लेंस पे जब हम लाइट डालते हैं तो आप ये पाएंगे, ये देखिए मैंने लाइट डाली और ये लाइट इसको ट्रांस, आप ये देखेंगे पूरी क्रॉस कर गई। बट जब हम blue cut की बात करते हैं या ब्लू फिल्टर की बात करते हैं तो आप ये देखेंगे ये ऊपर ही रुक जाती है और नीचे नहीं जाती है। ये देखिए ये जल रही है और जब मैं इस पर डालता हूँ तो ये रिफ्लेक्ट बैक हो रही है लाइट इस पर। इसी तरह से ये blue cut का फीचर है कि लाइट को रिफ्लेक्ट बैक कर देता है, ये देखिए। और नॉर्मल लेंसेज पे ये लाइट निकल जाती है। ये बेस्ट मेथड है पता लगाने के लिए कि आपका लेंस blue cut या ब्लू फिल्टर है या नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको बहुत सारी चीज़ें जो मैंने समझाई हैं आज समझ में आई होंगी। प्लीज़ इन लेंसेज को लेके बिल्कुल भी माइंड में ये मत रखिए कि मेरे पास antireflection है, ये blue cut होगा या नहीं होगा। बहुत सारी चीज़ें मार्केट में ऐसी हैं या लोग ऐसी प्रैक्टिस कर रहे हैं जो आपको मिसलीड या मिसगाइड कर सकती हैं। जहाँ से भी आप इस तरह के लेंसेज ले रहे हैं, सबसे पहले अपने ऑप्टिशियन पे ट्रस्ट करिए, अपने ऑप्टोमेट्रिस्ट पे ट्रस्ट करिए और आप उनसे ये पूछिए कि हमें चेक करके बताइए हमारा लेंस blue cut है या ब्लू फिल्टर है या नहीं है। blue cut आपका पूरी ब्लू लाइट को ब्लॉक कर देगा, ब्लू फिल्टर जो भी आई के लिए एसेंशियल ब्लू लाइट है उनको अंदर आने देगा, बाकियों को वहीं पर ब्लॉक कर देता है। ये एक फ़र्क है दोनों लेंसेज में। आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी, बहुत समझ में भी आई होगी और बहुत जल्दी हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं कुछ यूजफुल इन्फॉर्मेशन के साथ जो आपकी आइज़ के लिए हमेशा हेल्दी ही होगी। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, wear blue cut, stay fit.